Hello everyone, a very good morning to all of you. Welcome to BPSC Concept Wallah. So today is third February and we will discuss today's newspaper. So, uh, first thing first, कल हमने आपसे कुछ कुछ सवाल पूछे थे, uh, उसका जवाब मैं आपको बता दे रहा हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना रहे। तो सबसे पहला सवाल मैंने पूछा था आपसे ड्रोन दीदी के बारे में कि ड्रोन दीदी किनको, फर्स्ट ड्रोन दीदी कौन बनी है। उनका नाम है किरण पाल कौर और वो कहाँ की रहने वाली हैं? वो पंजाब की रहने वाली हैं। उनके गांव का नाम क्या है? सेखा, सेखा विलेज, और उनका डिस्ट्रिक्ट क्या है? बरनाला। इससे मोर देन एनफ है, इससे ज़्यादा कुछ पूछेगा नहीं क्योंकि लेजर की जगह हम पेन यूज कर ले रहे हैं, ठीक है। हाँ, उसका दूसरा सवाल आपसे पूछा गया था कि अभी कौन से हमारे, कौन हमारे जो मिनिस्टर हैं वो एविएशन मिनिस्टर हैं, तो वह हैं ज्योति आदित्य सिंधिया, ठीक है। और जब वो उड़ान लॉन्च हुआ था उस समय कौन थे? जब उड़ान स्कीम लॉन्च हुआ था उस समय कौन थे? चलिए आपको हिंट दे दे रहे हैं, जो अभी के हाउसिंग मिनिस्टर हैं वो थे। आप कमेंट बॉक्स में नाम बताइएगा उस समय उड़ान के कौन थे। जब उड़ान स्कीम लॉन्च किया गया था उसमें सिविल एविएशन मिनिस्टर कौन थे, आपको एक हिंट भी दे दिया गया, ठीक है। उसके बाद एक और सवाल क्या था कि हेल्थ मिनिस्टर कौन है हमारे, तो वो हेल्थ मिनिस्टर वो हमारे हैं मनसुख मांडविय, और ये कहाँ से हैं? राज्यसभा, कहाँ? गुजरात से ये चुन, ये राज्यसभा के मेंबर हैं। और ये क्या है? हेल्थ मिनिस्टर के साथ साथ ये और क्या है? ये है chemical and fertiliser minister, chemical and fertiliser minister, okay, ठीक है। और क्या पूछा था? एक पूछा था यूआईपी, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम, इसके बारे में पूछा था, ये तो आपको शायद बता ही दिए थे। हाँ, फिर आपसे पूछे थे इंपॉर्टेंट सवाल एक जो था वो था शीतल देवी के बारे में। हुई शीतल देवी? शीतल देवी जो है ये है पैरा आर्चर, ये जम्मू एंड कश्मीर की रहने वाली हैं और इनको अभी अर्जुना अवार्ड मिला है, अर्जुना अवार्ड 2023। हमने आपसे पूछा था कि इनको कौन सी बीमारी है जिसके कारण ये पैरा आर्चर है। तो इनका जो बीमारी है, मैंने क्यों पूछा था, क्योंकि बहुत ज़रूरी है अवेयरनेस होना। तो इनका जो बीमारी है वो उसका नाम है फोकोमेलिया। फोकोमेलिया मे भी एग्जाम में आपसे पूछ दिया जाए, फोकोमेलिया। इसमें क्या होता है, माल फॉर्मेशन, माल इन, ये जो आपका जो आर्म्स और लेग्स होता है ना, हाथ और पाँव, ये दोनों जो माल फॉर्मेशन हो जाता है, ये फॉर्मेशन होने में दिक्कत, तो छोटा हो जाएगा या बड़ा हो जाएगा, इस तरीके का malformation of legs and arms. जो हमारी शीतल देवी है उनका जो है आर्म्स ये फॉर्मेशन में छोटी छोटी हाथ हैं उनकी। हाँ, और ये क्यों होता है? एक ड्रग है उसका नाम क्या है, थालिडोमाइड।
थालिडोमाइड। ये कि ये जब प्रेगनेंसी के टाइम जब भी जो कोई लेडी होती है जब वो कंज्यूम करती हैं तो ये बीमारी होने का चांसेस होता है। और ये क्यों होता है, ये किस लिए लिया जाता है ड्रग? ये लिया जाता है मॉर्निंग एग्जाइटी के कारण, या एग्जाइटी जो होता है, morning sickness, trouble sleep, tension, hypertension के कारण जब ये दवा डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं और प्रेग्नेंट लेडी को, तो ये फोकोमेलिया जो है वो बच्चे में होने का चांसेस होता है, ठीक है। और तो कोई सवाल आई थिंक, हाँ, ईडी के बारे में आपसे पूछा गया था। ईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Directorate of enforcement, directorate of enforcement. और ये minister of, ministry of finance के तहत काम करता है। इसका फॉर्मेशन कब हुआ था? 1956 में। और ये काम क्या करता है? ये एक इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस एजेंसी। अभी आप देखते होंगे कि ईडी तो इतना अभी पोस्टर बॉय है ईडी हमारा, कि जो भी सीएम, कोई भी पॉलिटिकल, जो भी अपोजिशन के लीडर हैं उनके यहाँ ईडी तो पहुँचता ही है उनका घर में। तो आई थिंक सारा सारा कर दिए, ठीक है। So without wasting our time हम आते हैं आज का हिंदू एनालिसिस पे। हिंदू Newspaper देखते हैं आज का क्या क्या खास है, क्या क्या इंपॉर्टेंट है। और आज जो डेट है वो क्या है, 3 फरवरी, और ये जो है आपका वो दिल्ली एडिशन है। तो पहले आपको बताया गया था कि हेडलाइन देखना है हमको। तो पहला हेडलाइन हमारा क्या है कि चंपाई सोरेन जो है वो ओथ ले चुके हैं हमारे, अ, झारखंड में। अभी जेपीएससी का एग्ज़ाम आने वाला है, मार्च 17 को एग्ज़ाम है, उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि ये झारखंड के ट्वेल्थ सीएम बने हैं, राइट, ट्वेल्थ सीएम बने हैं। झारखंड का फॉर्मेशन कब हुआ था आपको हम शॉर्ट में बता देते हैं, ब्रीफ में। झारखंड ये it was carved out from Bihar in fifteenth November 2000, ठीक है। और वहाँ सीट्स कितना है विधानसभा का, 81 सीट्स है। 81 सीट्स में जो है डिस्प्यूट क्या था कि गवर्नमेंट जब चुनाव हुआ तो जेएमएम जो अभी की जिनका जो हेमंत सोरेन की पार्टी है झारखंड मुक्ति मोर्चा, उन्होंने 29 सीट जीता और कांग्रेस ने 17 सीट और आरजेडी जो बिहार की पार्टी है राष्ट्रीय जनता दल लालू प्रसाद यादव की, उन्होंने एक सीट जीता। ये तीनों मिलके उन्होंने सरकार गवर्नमेंट फॉर्म किया। लेकिन हुआ क्या कि जो हेमंत सोरेन है उन पे चार्जेस लग गए ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का, ठीक है। अभी बाद में डिस्कस किया जाएगा जब उन पे पूरा जजमेंट आ जाएगा कि वो किस चीज़ में, अ, एक्यूज थे और क्यों उनको वो उनको अरेस्ट किया गया। तो क्या हुआ कि झारखंड मुक्ति मोर्चा जो है उनका पार्टी का नाम है जेएमएम, और जेएमएम कौन शुरू किए थे, फाउंडर कौन है, विनोद बिहारी महतो।
ये इंपॉर्टेंट क्यों है? जेपीएससी का एग्जाम आने वाला है, मे बी उसमें पूछ दिया जाए। झारखंड कब बना? 15 नवंबर 2000 को। ये बारहवें सीएम होंगे कौन? चंपई सोरेन, ठीक है। चंपई सोरेन को क्या कहा जाता है? झारखंड टाइगर। झारखंड टाइगर, इनको झारखंड टाइगर के नाम से जाना जाता है। अब आपको बताते हैं कि इनको ओथ दिया गया, तो ओथ और ओथ कौन दिलवाया? गवर्नर। तो वहाँ के गवर्नर कौन है? Who is the governor of Jharkhand? Governor कौन है झारखंड के? इसमें देखिए कि Jharkhand president Hemant Soren recommended by 5 days custody, ठीक है। वहाँ आरजेडी के एक मिनिस्टर और, अ, एमएलए, अ, कांग्रेस के एमएलए के साथ उन्होंने, अ, वो लिया, अ, स्वेरिंग इन सेरेमनी किया चंपई सोरेन। अब आपको बताते हैं कि आर्टिकल जो है हमारे, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में सीएम के लिए कहाँ लिखा हुआ है और हमारा जो, अ, गवर्नर है उसके बारे में कहाँ लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम आपको सीएम के बारे में बताते हैं कि सीएम जो होता है वो क्या होता है? इलेक्टेड हेड ऑफ गवर्नमेंट होता है, ठीक है। ये कहाँ लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है आर्टिकल 163(1 में। क्या लिखा हुआ है कि there shall be council of ministers with CM. तो यहाँ से तो ये पता चल गया कि एक सीएम होना चाहिए जो क्या होगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर में से ही एक चुना हुआ आदमी होगा, ठीक है। और इसका अपॉइंटमेंट कहाँ लिखा हुआ है? वो लिखा हुआ 164 में, आर्टिकल 164 में क्या लिखा हुआ है कि CM shall be appointed by governor, कि जो सीएम है वो कौन अपॉइंट करेगा? गवर्नर। और गवर्नर, गवर्नर सीएम किसके साथ और करेगा? With other ministers. तो याद रखिएगा आर्टिकल 164, आर्टिकल 163(1। अब गवर्नर के बारे में देखते हैं, आपको हम रिकॉल करवा देते हैं बस थोड़ा सा कि पार्ट 4 जो है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें लिखा हुआ है पूरा स्टेट के बारे में, स्टेट रिलेटेड आर्टिकल्स है। वो कहाँ से कहाँ तक लिखा हुआ स्टेट के बारे में? आर्टिकल 152 से लेके आर्टिकल 237 के तक लिखा हुआ है, ठीक है। किसके बारे में लिखा हुआ? State with a small S. अगर हम कैपिटल एस लिख देंगे दिन, देन ये जो स्टेट का मतलब है वो हमारा क्या हो जाएगा? As a country, as a India as a state. But when we talk about a state with a small S then it will be a part of a state, part of India, which is like Bihar, Jharkhand, MP etcetera. तो इसमें क्या लिखा हुआ है आपको रिकॉल करवा दे रहे हैं गवर्नर का बस। 152 में क्या लिखा हुआ है कि स्टेट किसको कहेंगे विथ स्मॉल एस। 153 में क्या लिखा हुआ है गवर्नर के बारे में कि गवर्नर होगा हर एक स्टेट का। 154 में क्या लिखा हुआ है कि गवर्नर का एग्जीक्यूटिव पावर क्या होगा, एग्जीक्यूटिव पावर। 155 में क्या लिखा हुआ है उसका अपॉइंटमेंट कैसे किया जाएगा।
156 में क्या लिखा हुआ है, टर्म्स कितने दिनों का होगा, टर्म्स क्या होता है उसका, on the pleasure of president, right. 157 की क्वालिफिकेशन क्या होगा भैया, जो हम गवर्नर बनाएंगे उनका क्या क्वालिफिकेशन होगा। 158 में क्या लिखा हुआ है कि कंडीशन, उनका ऑफिस में कौन-कौन से कंडीशंस हो जाएगा। 159 में क्या है, ओथ एंड अफर्मेशंस की वो कैसे ओथ लेंगे, कौन उनको ओथ दिलवाएंगे। 160 में क्या लिखा हुआ है कि डिस्चार्ज ऑफ फंक्शन, कि किस मामले में उनको डिस्चार्ज किया जा सकता है। और बहुत इंपॉर्टेंट ये है 161 जो उनका पार्डनिंग पावर है, पार्डनिंग पावर, तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। I think आपको सब रिकॉल हो गया होगा, ठीक है। तो ये आर्टिकल वही है कि चंपई सोरेन जो है बारहवें सीएम झारखंड के बने हैं। दूसरा आर्टिकल है कि हाईकोर्ट जो है रिफ्यूज कर दिया गया इंटरिम रिफ्यूज, जो ज्ञानवापी मॉस्क पैनल जो बना है, जो कि कहाँ है, ज्ञानवापी वाराणसी में एक मॉस्क है, और वो बोला जा रहा है कि वो पहले वहाँ शिव जी का मंदिर था, तो ये अभी डिस्प्यूटेड है, इसको बस वो इंटरिम रिलीफ दिया हाईकोर्ट की, रिफ्यूज कर दिया कि नहीं अभी वो जो वहाँ है चल रहा है वैसे ही रहेगा, तो इसको अभी देखने का कोई मतलब नहीं होता है। ये दिल्ली प्रोटेस्ट ये सब सब वही है, पॉलिटिकल न्यूज, इसको पढ़ने का कोई मतलब नहीं बनता। हाँ, यहाँ देखिए ये जो फोटो है कितना सुंदर सा फोटो है कि व्हीकल जो है stranded on the Srinagar Jammu national highway, वहाँ अभी फाइनली बर्फ हो गया। तो जो फैज साहब कहें कि गुलों में रंग भरे बादे नौ बाहर चले, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार चले। तो भाई बहुत बेसब्री से इंतज़ार हो रहा था, वहाँ के कारोबार ठप पड़ा हुआ था, तो बहुत ज़रूरी था। अगला क्या है कि पुलिस विजिट केजरीवाल आतिशी की, वो पोचिंग ऑफ की एमएलए का पोचिंग कौन क्या है, ये सब इंपॉर्टेंट है नहीं। अब इंपॉर्टेंट एक ये है जो साउथ का मूवी देखते होंगे, ये कौन है, ये है एक्टर विजय, और ये कहाँ के रहने वाले हैं, तमिलनाडु के रहने वाले हैं। अभी ये करेंटली हाईली पेड एक्टर हैं। तो ये क्या किए हैं, ये वहाँ का दो हज़ार ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स का असेंबली इलेक्शन लड़ने लड़ेंगे, तो इन्होंने एक पार्टी बनाया है और पार्टी का नाम क्या है, तमिलगा वेत्री कज़गम, ठीक है। और इनको बोला जाता है, इनके जो फैन हैं वो इनको बोलते हैं थलापति। थलापति का मतलब क्या होता है, कमांडर। इससे ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट है नहीं इसमें, ठीक है। तो आगे बढ़ा जाए, आपसे हम क्या पूछे इसमें कि झारखंड के गवर्नर कौन है, आप हमको कमेंट बॉक्स में आंसर बताएंगे, ठीक है। अब आते हैं अगला पेज पे, वो क्या है कि आप बीजेपी होल्ड टिट फॉर टैट, वही न्यूज़ आपको क्या बताए, मुर्गा लड़ाओ चुनाव जीतो योजना। सिसोदिया जी को सीबीआई अपोज कर दिया, हाई कोर्ट रिजेक्ट कर दिया, ये सब कोई मतलब का न्यूज़ है नहीं, ठीक है, कोई मतलब का न्यूज़ ही नहीं है जिससे। हाँ, यहाँ पे एक है कि इंडियन वैल्यू सिस्टम, यहाँ क्या चल रहा है, जयपुर फे-, फिल्म फेस्टिवल, ये सॉरी लिटरेरी फेस्टिवल, यहाँ से सवाल आ जाता है कि जयपुर लिटरेरी फेस्ट जो है वो कहाँ चल रहा है? वो हमेशा जयपुर में होता है, जैसा कि नाम में ही लिखा हुआ है। कब से कब? एक से पाँच फरवरी तक चलेगा। यहाँ देखिए, ये ब्रिटिश हिस्टोरियन जेरी ब्रेटन और conversation with historian William Dalrymple के साथ बातचीत हो रही है। इसका थीम क्या है? थीम इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछ देगा कि थीम क्या था। इसका थीम है stories unite us, stories unite us, ठीक है। इसमें वही बोला कि डाइवर्स थीम होगा कि सेकेंड डे ऑफ द कल फेस्टिवल विटनेस्ड डिस्कशन और diverse theme ranging from function, memoir of the politics, espionage, travel, second world war, India's economic future, inspirational and defective session, ये सब है। और इसमें क्या बोला गया है कि इंडिया का जो new place, India's new place in the committee of nations was discussed in the session which centred a new book. उसका बुक का क्या नाम था? एलिफेंट्स मूव। एलिफेंट्स मूव किसके द्वारा लिखा गया है? अमित कपूर के द्वारा। अमित कपूर के द्वारा एक बुक लिखा गया है द एलिफेंट मूव्स, उसके बारे में बात की गई, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी मोदी जी को राम जी मिल ही गए हैं, हर जगह राम जी को ही मिलवा रहे हैं। आगे पढ़ा जाए, आगे का Newspaper में क्या है? Congress should apologise for remark, ये भी कोई मतलब का न्यूज़ है नहीं, ठीक है, तो इसको पढ़ने का कोई फ़ायदा है नहीं ये सबको। सीधा आगे पेज पे आ जाए। हाँ, अब आते हैं हम कलम से क्रांति वाले पेज पे। तो कलम से क्रांति वाले में इंपॉर्टेंट क्या क्या है कि पहले तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट लिखा हुआ कि पॉपुलेशन प्रायोरिटी, कल के Newspaper में आपको बताए थे कि जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं शी सेड कि हम एक फास्ट पॉपुलेशन ग्रोथ और डेमोग्राफिक चेंज जो हो रहा है उसके लिए हम एक कमेटी बनाएंगे। तो इसमें जो बताया ये गया है कि ये जो बोल तो रहे हैं वो बढ़िया बात है, लेकिन आपको पता है कि हर एक दस साल पे, हर एक टेन ईयर पे क्या होता है, हमारा सेंसस होता है। तो ये सेंसस होना था पिछले साल, लेकिन हुआ नहीं। लेकिन अभी भी उसके बारे में बजट में कोई बातचीत नहीं किया गया। और आप बात बोल रहे हैं कि फास्ट पॉपुलेशन ग्रोथ और डेमोग्राफिक चेंजेस के बारे में हम करेंगे, ठीक है। तो वही वो बोला है कि it has not been conducted for the first time in the decade since eighteen eighty one. Eighteen eighty one के बाद से अभी तक हर एक दस का दस साल में हुआ, लेकिन ये फर्स्ट टाइम ऐसा है कि सेंसस हुआ नहीं और ना तो ना तो उसके बारे में बात कर रहे हैं और बात करें कि हम ये बना देंगे वो बना देंगे, fast population growth and demographic changes की बात कर रहे हैं, ठीक है। वो वही बोल रहे हैं कि सैंपल रजिस्ट्रेशन स्टैटिकल रिपोर्ट जो 2020 में और नेशनल फैमिली हेल्थ हेल्थ सर्वे जो 2000 जो पांचवा रिपोर्ट आया है उसमें दिखाया गया कि टोटल फर्टिलिटी रेट जो है इंडिया का है वो दो पे आ गया है गिर के। कुछ स्टेट हैं जैसे हमारे बिहार हो गया, झारखंड हो गया, मेघालय, उत्तर प्रदेश, इसमें थोड़ा दो से ज़्यादा है, लेकिन यही सब बात किया गया है। बस दो चार जो पॉइंट है यहाँ पे वो आप देख लीजिएगा कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का जो डेटा है और ये वाला इंपॉर्टेंट है कि एटीन एटी वन से हर एक दस साल में सेंसस हुआ है, इस बार नहीं हुआ है, उसके बारे में बातचीत नहीं किया गया है, बस यही है। दूसरा है कि ये इंपॉर्टेंट है नहीं, इंपॉर्टेंट ये है exposing India's financial market to vultures. Vulture क्या होता है? वल्चर कहते किसको है? गिद्ध बोलते हैं हिंदी में इसको, ठीक है। जो क्या करता है, डेड एनिमल्स जो होते हैं उसको खाता है, मतलब मांस खाता है, सड़ा हुआ मांस भी खा जाता है। तो क्या बोल रहे हैं ये कि जो इंडिया का फाइनेंशियल मार्केट है उसको हम लोग वल्चर के लिए एक्सपोज कर दे रहे हैं, हम लोग न्योता दे दे रहे हैं कि आओ और खाओ और पेट भर के जाओ, ठीक है। तो क्यों बोल रहे हैं ये? आपके लिए BPSC एग्जाम के लिए अभी 2023 में क्या हुआ था सितंबर में कि जेपी मॉर्गन जो बैंक है वो Indian local currency government bond जो है उसको वो इंक्लूड किया। किसको इंक्लूड किया? पेन बदल के आपको बता रहे हैं, हाँ, कि जेपी मॉर्गन क्या है पहले तो आपको पता होना चाहिए what is JP Morgan. JP Morgan is a private bank, private bank, ठीक है। तो वो 2023 में बोला कि हम एलसीजीबी, क्या होता है ये LCGB? Indian local currency government bond, important यही है, बस ये याद रखिएगा। हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं ऊपर में एलसीजीबी, इसका फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा कि local currency government bond, exam में इसका फुल फॉर्म भी पूछ देगा। उसके लिए वो प्लान किया। तो इसमें ये बोल रहे हैं, ये, ये जो दोनों भाई साहब हैं वो कह रहे हैं कि अगर आप लोकल बॉन्ड को एक्सपोज करिएगा मार्केट में जहाँ पे फुल्ली एक्सेसिबल है, एफ ए आर जो है क्या होता है, फुल्ली एक्सेसिबल रूट, जहाँ की आप आके फुल्ली ऑपरेशनल कर सकते हैं, कुछ भी काम कर सकते हैं, कहीं भी बॉन्ड खरीद सकते हैं। बॉन्ड क्या होता है पहले ये आपको बता दें, व्हाट इज बॉन्ड। बॉन्ड क्या होता है, एक तरह का एक ये टूल है। क्या है बॉन्ड जो है वो एक तरह का टूल है। उसे क्या करते हैं हम, इनकम इंस्ट्रूमेंट है, टूल है, जिससे हम क्या करते हैं कि लोन लेते हैं। किससे? पब्लिक से, बोरोवर से, इन्वेस्टर, जो भी कोई इन्वेस्टर है, जैसे ये कोई कंपनी है, इसको पैसा चाहिए तो क्या करेगा ये किस तरह का पेज में कुछ कुछ लिख के कि हम ये कंपनी है और इतना इतना का बॉन्ड जारी, जैसे सौ रुपये का बॉन्ड किया कि अभी आप सौ रुपया देंगे, दो साल या एक साल में हम आपको बॉन्ड का एक सौ दस रुपया देंगे, मतलब टेन परसेंट का प्रॉफिट देंगे, तो इसी को बॉन्ड कहते हैं। तो अगर आप जो लोकल करेंसी गवर्नमेंट बॉन्ड को एक्सपोज कर देंगे, उसी के बारे में बताया गया है, जिसमें वही बोला है कि एफ ए आर, आपको ये भी ध्यान रखना है कि what is F A R, F A R क्या होता है, ठीक है। उसके बाद इसमें यह लिखा हुआ है कि several observe, observer have also pointed out that कि opening local bond market would facilitate the financing of current account and fiscal deficit by engaging institutional investment with long term investment horizon, है ना। उसके बाद आगे क्या गया है कि इसके कारण जो इम्प्लीकेशंस आएगा उसके बारे में बताया गया है कि क्या हो जाएगा कि जो हमारा जो है लॉस ऑफ ऑटोनॉमी हो जाएगा, जो हमारा जो ऑटोनॉमी है इकोनॉमी में उसका घाटा हो जाएगा, क्योंकि आपके घर में अगर किसी दूसरे का किसी दूसरे आदमी का पैसा लगा हुआ है तो आपका अपना ऑटोनॉमी तो कमेगा ही ना, कि डिसीजन आप मेकिंग कैपेसिटी जो है आपका किसी चीज़ में वो आपका कम हो जाएगा। तो उसी तरीके का कंट्री में भी है, बोले कि लॉस ऑफ ऑटोनॉमी हो जाएगा कि इंटरनेशनलाइजेशन जब हम बॉन्ड कर देंगे, बॉन्ड का अंतर्राष्ट्रीयकरण करेंगे, तो जो मार्केट में इमर्जिंग इकोनॉमी है वो क्या हो जाएगा, कर्टेल हो जाएगा, सारा का सारा बाहरी वाला आएगा खरीद के चला जाएगा। दूसरा क्या बोल रहे हैं, उन्होंने एग्जाम्पल दिया है कि मलेशिया और टर्की का, ठीक है, कि मलेशिया में क्या हुआ था कि 1997 में एशियन क्राइसिस आया था, उसमें क्या हुआ था कि मलेशिया करेंसी जो है रिंगिट उसको ऑफशोर कर दिया गया था, उसके कारण सिंगापुर में वो गड़बड़ हुआ था, जिसके कारण वहाँ का करेंसी एकदम गिर गया था। उसी तरीके से टर्की में क्या हुआ 2022 में, टर्की में 2022 में कि वहाँ का जो करेंसी है ईरा, वो, वो भी ऐसे ही कि गवर्नमेंट टुक मेजर्स, देखिए कि जो लंदन जो है offshore lira market and London become a major source of speculations against the Turkish currency and the government took measures to curb it, so including restriction on bank lending to firms trading liras offshore. उसी में एक स्टेटमेंट दिया गया वाई वी रेड्डी साहब का, जो कि फॉर्मर गवर्नर ऑफ आरबीआई थे, उन्होंने बोला था इंडियन फोरम में, उनका आर्टिकल है उसमें कि currency internationalisation can not be decided in one day and pursued the next, it comes about after a long evolutionary process when all the building blocks are in place. क्या बोल रहे हैं कि जो करेंसी का जो इंटरनल इंटरनेशनलाइजेशन है, अंतर्राष्ट्रीयकरण है, वो एक दिन में बैठ के आप डिसाइड नहीं कर सकते और उसको परस्यूड द नेक्स्ट। ये एक लंबा इवोल्यूशनरी प्रोसेस है, धीरे धीरे होगा और वो एक ब्लॉक्स में धीरे धीरे बनेगा। ऐसा नहीं कि एक ही बार में आप चाहेंगे तेरह मंजिला इमारत खड़ा करने के लिए, नहीं, पहले आपको बेस बनाना पड़ेगा, फिर फर्स्ट फ्लोर, फिर सेकंड फ्लोर, ऐसे बनता है, ठीक है। अब इसको समअप करके क्या बताया गया है कि ये बहुत अच्छा चीज़ है, ये आप कहीं अपने ज-, आंसर में, अ, कंक्लूजन में लिख सकते हैं, इसलिए हम आपको, अ, ये मार्क करके बता रहे हैं कि समअप में क्या बोला है कि internalisation of bond market and currency of emerging economy जो often presented as a recipe for overcoming the consequences of origin scene and enhancing the resilience of external shocks and improvement the volume and equation of the investment. क्या बोला गया है कि ये इनकरेज क्या करेगा, this is also encourage by international investor and financial media. ये अगर हमको करना है तो ये किसके द्वारा इनकरेज करना चाहिए, जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर है, जो बाहरी इन्वेस्टर है उसके द्वारा इनकरेज करना चाहिए। दूसरा क्या कि जो फाइनेंशियल मार्केट मीडिया है वो भी इनकरेज करेगा। तब क्या है कि which we will see profit opportunity in under unhindered access to market of the economy, ठीक है। उसके बाद आगे क्या बोला कि given the inherently unstable international financial market, a more likely outcome to such a step would be increase exchange rate instability and boom bust cycle. तो वही बताया गया कि आप अगर एक्सपोज कर रहे हैं अपने फाइनेंशियल मार्केट को इंटरनेशनल मार्केट में, तो ये सब सोच के करना चाहिए कि मलेशिया जो, मलेशिया में जो क्राइसिस आया, टर्की में जो क्राइसिस आया, लॉस ऑफ ऑटोनॉमी हो जाता है, उसके कारण क्या होगा, ग्रेटर रिस्क हो जाएगा, आपका फाइनेंशियल डेफिसिट कम जाएगा, ये सब ध्यान में रखते हुए। दूसरा जो है ये जो rising tide of lift all boats, ये जो कल जो हमारा परसों जो बजट आया उसमें आ, हमारी जो एफएम थी, फाइनेंस मिनिस्टर, उन्होंने कहा कि हम एचपीवी वैक्सीन देंगे। वो किसके लिए होता है? सर्वाइकल कैंसर के लिए होता है, तो उसी के लिए है जिसको आप मेंस जीएस टू में यूज कर सकते हैं उसमें, और या फिर जहाँ भी सवाल आएगा इकोनॉमी और सोशल वेलफेयर या हेल्थ केयर, वहाँ यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें यह बोला गया है कि ये कह रही है कि जैसे हमारा भारत का जो स्पेस मिशन है वो एकदम एडमायर किया जाता है दुनिया में, उसी तरीके से हम रिन्यूअल और नॉन रिन्यूअल एनर्जी के बीच में एक skilfully the nation head of a target of हम लोग टारगेट अचीव कर रहे हैं, उसी तरीके से हेल्थ केयर में भी हम लोग कुछ अच्छा कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? तो वही वो उपाय बताइए। तो आप क्या, आपको क्या करना है, देखिए ये जो कीवर्ड्स है ना, ये सब जो कीवर्ड्स है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा एग्जाम में लिखने के लिए। यहाँ से आपको सीखना क्या है, वही कि कीवर्ड्स आपको यहाँ से उठाना है। कीवर्ड्स की प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप की जो हेल्थ चेक्स है उसको ज़रूरत है। दूसरा उन्होंने क्या क्या बताया कि स्पेस प्रोग्राम के बारे में बताया कि जैसे, जैसे इंट्रो में आप, इंट्रो तो ये लिखा हुआ है, उसके बाद आपको बिल्ड करना है बॉडी, तो वो बताया गया कि क्यों करना है, क्योंकि हम स्पेस मिशन में आगे आ गए हैं, रिन्यूअल नॉन एनर्जी में बहुत अच्छा अपना टारगेट अचीव करें, तो why not health care, health care में भी करना चाहिए। तो कैसे करेंगे, तो वही बताया गया कि प्रिवेंटिव हेल्थ चेक, चेकअप का नीड है, ठीक है। जैसे कि उन्होंने बोला कि जो हमारी जो गवर्नमेंट है एच पी वी, ये ध्यान रखिएगा, ये करंट अफेयर में भी आ जाएगा कि एच पी वी इसका मतलब क्या होता है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस वैक्सीन। ये किसके लिए होता है, यंग गर्ल चिल्ड्रन के लिए, यंग गर्ल्स के लिए। और ये वैक्सीन किस चीज़ के लिए होता है, सर्वाइकल कैंसर के लिए, राइट। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि ह्यूमन, ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि कैंसर स्टेप्स कि अगर हम कर रहे हैं, हमारे गवर्नमेंट बजट में दिया रहा है तो बढ़िया बात है। उसी के बाद क्या बोला जा रहा है कि हमारा जो लाइफ रिमार्केबल स्टैंड क्या है कि इसमें बोला गया है कि हेल्थ इंडिकेटर पे हम लोग को ध्यान देना पड़ेगा। अब हेल्थ इंडिकेटर क्या क्या होता है, हेल्थ इंडिकेटर होता है infant mortality rate, child mortality rate, life expectancy, है ना, ये सब जो है हमारा रिमार्केबल स्ट्राइड्स जो है उसको क्या करना पड़ेगा, अच्छा करना पड़ेगा। क्या है कि it has, India has made remarkable strides in the health care even for the last four decades. Last के चालीस सालों में हम बहुत अच्छा बढ़ रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं। ड्रॉप हमारा इन्फेंट मॉर्टेलिटी ड्रॉप हुआ है, मैटर, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट ड्रॉप हुआ है। उसी तरह से बोला गया है कि जो हमारा लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो फिफ्टी थ्री से होके बढ़ के सत्तर हो चुका है। तो this has been achieved with less than two percent budgetary allocation. बोला गया कि दो परसेंट भी अगर हम बजटरी एलोकेशन में हेल्थ के लिए खर्च कर देते हैं, उससे हमारा फिफ्टी थ्री से सेवेंटी हो गया है। अगर हम और अच्छा करेंगे तो हम बहुत रिमार्केबल स्ट्राइड्स गेन करने में हेल्पफुल होगा, which will show a picture to the world कि हम लोग भी कर सकते हैं और बहुत ही सस्टेनेबल तरीके से कर सकते हैं।
दूसरा कीवर्ड क्या है कि foundation for the innovation revolution. आप किसी भी फील्ड में इनोवेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल, रोल प्ले करता है। बिना इनोवेशन के अगर आप किसी भी फील्ड में हैं, अगर उसमें आप इनोवेशन लगा देंगे तो वो क्या हो जाता है, सस्टेनेबल हो जाता है, इकोनॉमिक हो जाता है। तो इसको यूज कर सकते हैं कि इनोवेशन रिवॉल्यूशन का ज़रूरत है हेल्थ केयर में, हेल्थ सिस्टम में। तो उसमें क्या बोला गया है कि जो हाईलाइटिंग इनोवेशन जो है key pillar of development in today's era, government have decided to set aside a corpus of 1 lakh crore with the 50 year interest free loan. Government क्या बोला है कि हम 50 लाख का लोन देंगे विद द 1 लाख करोड़ का 50 ईयर के लिए इंटरेस्ट फ्री लोन। किसके लिए? कि financing and refinancing to the private sector to the invest in research and in research और इनोवेशन के लिए। गवर्नमेंट ये हेल्थ केयर सिस्टम में कितना पैसा दिया गया है, 1 लाख करोड़। कितना साल के लिए? 50 साल के लिए। किसके लिए? वो है हमारा इनोवेशन एंड रिसर्च, ठीक है। तो ये दूसरा कीवर्ड हो गया हमारा। तीसरा कि मेडिकल वैल्यू ट्रेवल। आपको भी पता है कि इंडिया में जो है, हमारा इंडिया जो है उसमें एक बहुत बड़ा टूरिज्म की अगर हम बात करते हैं, मेडिकल टूरिज्म की, तो एक बहुत बड़ा पॉपुलेशन इंडिया में आता है। क्यों? क्योंकि हम लोग जो हैं, हमारा जो हेल्थ केयर है वो बहुत ही इकोनॉमिकल है। जो सर्जरी इंडिया में 50 लाख में हो जाएगा वो बाहर में 5 करोड़ 10 करोड़ में होगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, हम एग्जाम्पल दे रहे हैं आपको कि हम इसलिए बोला जा रहा है। तो इसमें एक कीवर्ड है हील इन इंडिया, ठीक है। क्या है? हील इन इंडिया। तो क्या बोला गया है कि जो इंटरिम बजट है वो touched upon the impact of tourism inflowing from religious and iconic places and has made provision for states to promote this in a big way. So there is another facet of tourism that is steadily attracting more tourists and becoming a tangible reason to travel, namely healthcare और medical value travel. तो आपको यहाँ से कीवर्ड क्या-क्या मिला कि medical value, medical value travel और heal in India, heal in India, इसको ध्यान में रखिएगा, कहीं भी आप यूज करिएगा, ठीक है, मेडिकल वैल्यू ट्रेवल में। उसी तरीके से बोला गया कि फर्दर इनहेंसिंग कनेक्टिविटी, आपको पता है कि कल 3 तरह का वो बताया गया कि रेलवे में, रेल का 3 स्कीम था, तो वो उसी के लिए क्या होगा कि जब हमारा कनेक्टिविटी स्ट्रांग होगा तो हमारा जो रूरल एरियाज है उसमें भी क्या होगा कि जो हमारा जो पोटेंशियल है वो बढ़ेगा। India getting much easier access to quality health care. So उसके बाद ये कंक्लूजन लिखा गया है कि perhaps even more important than we have budgetary said are hidden figures, private expenditure and its rise and increase in consumption. आप, आप इसको पीपीपी मॉडल में भी देख सकते हैं कि अगर कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल जिसका हालत एकदम ख़राब है, बर्बाद है, उसको अगर हम पीपीपी मॉडल में पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में कर देंगे तो वो हॉस्पिटल में उसका इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो जाएगा, अच्छे डॉक्टर आ जाएंगे, काम अच्छा होने लगेगा, पीपल का जो, जो, जो सरकारी बाबुओं का जो वो जो, अ, बिहेवियर होता है कि कर लेंगे, हो जाएगा, आ जाएंगे, वो ख़त्म हो जाएगा। तो इसको पढ़िएगा, अच्छा चीज़ है ये। और यहाँ से नोट्स बना लीजिएगा। इसमें तीन चार की बहुत अच्छा है कि प्रिवेंटिव हेल्थ केयर नीडेड है, इनोवेशन नीडेड है, हमारा लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ा है, इनोवेशन रिवॉल्यूशन का नीड है, मेडिकल वैल्यू ट्रेवल है, ठीक है। बाकी कलम बाई कलम वाली बाई तो इतना ही है आज, ठीक है। आगे देखते हैं ग्राउंड जीरो। ये एक रिपोर्ट है, अभी हाल में आप न्यूज़ में भी देख रहे होंगे कि जो हमारा जो म्यांमार के साथ जो फ्री वो मूवमेंट जो था उस पे है ये। उसमें क्या हुआ कि अभी गवर्नमेंट जो है, आपको पहले हम बताते हैं कि म्यांमार के साथ हमारा कितना बॉर्डर शेयरिंग है, one four three four three kilometre जो है गवर्नमेंट चाह रही है कि हम इसका फेंसिंग करवा देंगे। क्यों? क्योंकि इंसर्जेंसी जो है वो बढ़ बढ़ गया है। आपको हम देखिए यहाँ बता दे रहे हैं, ये हमारा प्यारा भारत है, ओहो ठीक है। और ये जो है इस एरिया में क्या है, म्यांमार है। यहाँ हमारा जो है ये देखिए नमामी, आपको पता होना चाहिए याद रखने का, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। सो ये जो तीनों स्टेट्स हैं हमारा, मणिपुर और मिजोरम, ये इसके साथ क्या है कि कल्चरल शेयरिंग होता है, क्योंकि बॉर्डर तो हम लोगों ने बना दिया है, एरिया ये पूरा है, तो कल्चरल किसी का शादी वादी इधर उधर हो चुका हो भी होता है, क्योंकि फ्री मूवमेंट था। तो इंडिया जो म्यांमार बॉर्डर है उसको फेंसिंग कर दिया जा रहा है। आप ये याद रखिए कि इंडिया कितना फेंसिंग कर रहा है, one six four three kilometre. और वो क्या क्यों कर रहा है कि जो हमारा फ्री मूवमेंट रिजीम है उसको इंड करना चाहता है इंडिया इंसर्जेंसी के कारण। तो उसी पे एक रिपोर्ट है राहुल कर्माकर का, अगर आपके पास फुर्सत रहेगा तो पढ़िएगा, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है उतना ज़्यादा, बस याद रखिएगा। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि म्यांमार के साथ जो हमारा वन फोर सिक्स थ्री है उसको फेंस करना चाह रहा है, क्यों? इंसर्जेंसी बढ़ गया है। और जो हम इंडिया क्या चाह रहा है कि फ्री मूवमेंट रिजीम जो है उसको ख़त्म किया जाए, ठीक है। ये जो हमारे जो कुछ स्टेट्स हैं वो सेम कल्चर और रिथोस शेयर करते हैं, दैट्स वाई। अब आते हैं अगला पेज पे, जिसमें क्या है कि चंपाई सोरेन ये तो हो ही गया। CBI search for true message link for X I S, F C R A violation. F C R A क्या होता है? एफ सी आर ए एक एक्ट है, इसको क्या बोलते हैं? फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 में लाया गया था ये, कि जो भी फॉरेन सर्विसेज में है तो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन है कि कैसे कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए, उसी में कोई एक आई एस है उन पे वायलेशन का केस है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है एफ सी आर ए, इसको अमेंड किया भी गया है 2020 में, बस इतना ही ध्यान रखना है। अगला न्यूज़ ये देखिए क्या है कि centre appoint notify appointment of new chief justice of six high court. छः हाई कोर्ट में, छः स्टेट के हाई कोर्ट में नए नए क्या बनेंगे, चीफ जस्टिस।
चीफ जस्टिस। चलिए आपके लिए एक सवाल देते हैं, आप बताइएगा कि हाई कोर्ट के बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ मेंशन है। हाई कोर्ट के बारे में फिर से आपको रिपीट कर रहे हैं, हाई कोर्ट के बारे में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल में मेंशन है, रिलेट, इसका रिलेवेंट आर्टिकल भी मेंशन करिएगा, ठीक है, नहीं तो फिर हम अगले लेक्चर में जब भी अगला क्लास होगा उसमें हम आपको इसका जवाब बताएंगे। तो कहाँ कहाँ का वो नए बन रहे हैं? इलाहाबाद, गुजरात, सॉरी गुजरात नहीं, गुवाहाटी, मेघालय, उड़ीसा, उत्तराखंड और राजस्थान, ठीक है। नाम इंपॉर्टेंट है नहीं कि कौन कहाँ बन रहे हैं, उतना कुछ पूछता नहीं। बिहार का होता तो बिहार के लिए हम देख लेते, ठीक है। बाकी तो आगे देखते क्या है आगे, ये तो सब मुर्गा लड़ाओ चुनाव जीतो योजना है। पेटीएम केवाईसी वाला जो है वो बोल रहा है कि आरबीआई का जो सुपरवाइजर है वो बोला कि केवाईसी डिटेल जो बहुत लोगों का था वो मिसिंग है। बैंक बोल रहा है कि ये हमेशा से कॉम्प्लिकेटेड रखता है, जो विजय शेखर साहब हैं वो <laughs> कॉम्प्लिकेट कर रखते हैं, इसलिए वो इंस्ट्रक्शन दिया और उसको भी बैन कर दिया है। जब फाइनल कुछ होगा तो देखा जाएगा। इंडिगो ये सब कोई न्यूज़ है नहीं कोई अच्छा जो हमारे एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। हाँ, इंपॉर्टेंट ये है कि जो I R D A I है वो मैंडेट कर रहा, कर दिया क्या, आयुष ऑप्शन। आयुष क्या होता है, पेन कहाँ गया, Ayush, A for Ayurveda, Y for yoga, U for yoga and naturopathy, Unani, S for Siddha and H for homeo. अभी बताइएगा मिनिस्ट्री ऑफ आयुष में मिनिस्टर कौन है, ठीक है, who is the minister for AYUSH, ठीक है। इरडई जो क्या है, आपको इरडई के बारे में हम पूरा डिटेल बता दे रहे हैं। I R D A I, इसका मतलब क्या होता है, insurance regulatory regulator and development authority of India, of India, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तेलंगाना में, कहाँ, हैदराबाद में। कब बना, 1999 में, ठीक है। चलिए इसके चेयरमैन कौन है, देवाशीष पांडा। मेरा ये आपसे पूछना था, देवाशीष पांडा। ये क्या करता है, ये हाँ चलिए एक चीज़ बता दीजिए, जो इरडई है वो किस तरह का बॉडी है और वो कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है, ये सवाल भी है, ठीक है। कि जो हमारा I R D A I है जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है, हैदराबाद में, नाइनटीन नाइन, 1999 में इसका फॉर्मेशन हुआ और ये हमारा जो भी रे-, इंश्योरेंस रेगुलेटेड होता है वो रेगुलेट करती है ये बॉडी। तो ये किस तरह की बॉडी है और कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आती है? तो ये न्यूज़ में ये बोला गया है कि जो इरडई है वो मैंडेट कर दिया है आयुष ऑप्शन को। आयुष का मतलब क्या होता है? आयुर्वेदा, आयुर्वेदा, योगा, न्यूरोपैथी, यूनानी, सिद्धा एंड होम्योपैथी। बस यही ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछ देगा कि मैंडेट कौन सा किया, तो वो आयुष है। अगला सवाल, ये सब जो है कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, आगे आते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, बोपन्ना, मतलब सीखने का चीज़ है कि जो रोहन बोपन्ना है वो मोदी से मिले। कौन है रोहन बोपन्ना? रोहन बोपन्ना जो है वो टेनिस के प्लेयर हैं, और ये रोहन बोपन्ना कहाँ के रहने वाले हैं? बेंगलोर कर्नाटका के, बेंगलुरु कर्नाटका। ये 43 के एज में नम-, वर्ल्ड नंबर 1 बने हैं। सो जो कहावत है ना कि age is just a number, it's true, age, age is just a number, कि वर्ल्ड नंबर 1 बने हैं एट द एज ऑफ 43, ठीक है, oldest, became the oldest first time number 1, ठीक है। सो इसलिए मिलेगा, और ये टेनिस के बहुत बड़े प्लेयर हैं। बाकी तो कुछ है नहीं ज़रूरी, हाँ, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है कुछ एग्जाम के लिए। चलिए ख़त्म हो गया। Thank you, thank you for your time and bye. जो आपसे सवाल पूछा गया है वो आप ज़रूर से कमेंट बॉक्स में दीजिए, उससे मेरा कोई फ़ायदा नहीं होगा, आप ही का फ़ायदा होगा, ठीक है। और जैसा भी है आपका रिव्यू, आपको कोई इम्प्रूवमेंट करवाना है, we are, you are most welcome, suggestions, है ना। Okay, thank you so much.